हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हरियाणा पुलिस, यूपी पुलिस और सभी एग्ज़ाम के लिए जिन भी एग्ज़ाम्स में आपका कंप्यूटर पूछा जाता है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है ना कंप्यूटर जीके से दोस्तों हम करेंगे। सभी एग्ज़ाम में दोस्तों कंप्यूटर का क्रेज अब बढ़ने लगा है, क्योंकि जो कंप्यूटर से रिलेटेड है वो सभी फील्डों में काम जो है होने लगा है। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार की लेटेस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो आपको मिलती रहेंगी। चलिए क्वेश्चन का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को मशीनी भाषा में बदलने का काम करता है दोस्तों। तो राइट आंसर इसमें रहेगा असेंबलर। इस प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों देखिए दो तीन क्वेश्चन इस प्रकार बनते हैं। कंप्यूटर की असेंबली को मशीन लैंग्वेज में एक कंपाइलर से जुड़ी रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। कंपाइलर से जो असेंबली <clears throat> में लैंग्वेज होती है और असेंबली से कंपाइलर में, ये अलग अलग दो तीन क्वेश्चन है दोस्तों, इनको ध्यान से देख लीजिएगा। तो असेंबली से मशीन, असेंबलर, कंपाइलर से मशीन में कंपाइलर, और दोस्तों असेंबलर से कंपाइलर में, कंपाइल में वो असेंबलर। तो ये आपके क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर का बुनियादी कार्य क्या है? तो इसका बुनियादी कार्य दोस्तों आंकिक कार्य, तार्किक कार्य, डाटा संग्रहण। तो ये कंप्यूटर के मेन जो हैं वे कार्य हैं। कंप्यूटर का हिंदी में नाम क्या है? कंप्यूटर को दोस्तों हिंदी में क्या बोलते हैं? तो संगणक, संगणक इसको बोलते हैं। कंप्यूटर का दिमाग क्या कहलाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाने वाला। तो कंप्यूटर का दिमाग कहलाता है दोस्तों सीपीयू, कंट्रोल जो ना कंट्रोल पैनल यूनिट, ये आपका रहेगा सीपीयू। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट माफ कीजिएगा, इसका रहेगा सीपीयू का, वो अलग है आपका कंट्रोल प्रोसेस, यहाँ पे सीपीयू रहेगा सेंट्रल प्रोसेस यूनिट। उसके बाद है कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? कंप्यूटर का जनक कहा जाता है दोस्तों चार्ल्स बेबेज को। चार्ल्स बेबेज ने जो ना कंप्यूटर की <clears throat> जो है निर्माण या कंप्यूटर को बनाया, तो इसके इसका जनक या इसका पिता कहा जाता है। कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? तो कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा जो कंप्यूटर को दी गई है दोस्तों। उसके बाद कंप्यूटर के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? तो प्रोसेस, कोई भी आप डाटा डालोगे उसमें जैसे दोस्तों आपने दो गुना दो डाला तो वह अपने आप वहाँ पे प्रोसेस होकर जैसे ही आप एंटर करोगे उसको प्रोसेस करोगे तो रिजल्ट देगा। तो प्रोसेस करने के कार्य को ही कृत्रिम जो ना एक तरीके से कंप्यूटर का कार्य हम बोलते हैं, जो प्रोसेस करता है फिर आपको रिजल्ट देता है। कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो वान न्यूमान, वान न्यूमान का सर्वाधिक योगदान इसमें है। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर के लिए प्राथमिक आउटपुट डिवाइस कौन सा है? तो सबसे पहले जो प्राथमिक आउटपुट डिवाइस है दोस्तों वो है मॉनिटर, क्योंकि सभी कुछ डिस्प्ले आपको मॉनिटर पे दिखाई देता है। उसके बाद अगर आपको अपनी कॉपी निकालनी, प्रिंट निकालना तो प्रिंट आउटपुट, प्रिंटर आउटपुट आपका डिवाइस रहेगा। उसके बाद आगे है दोस्तों, वाइल्ड कार्ड क्या है? किसी अज्ञात करेक्टर के स्थान पर प्रयोग होने वाले करेक्टर को वाइल्ड कार्ड कहते हैं। यह करेक्टर जैसे डैश कुछ भी हो सकता है, या मल्टीप्लाई सिंबल हो सकता है दोस्तों, क्वेश्चन मार्क, इस तरीके का जो सिंबल हैं वे आपके वाइल्ड कार्ड होते हैं। बैंड क्या है? तो बैंड है दोस्तों डाटा संचरण की उच्चतम इकाई या गति मापन की इकाई, डाटा किस स्पीड से जा रहा है, स्टोर हो रहा है, ये आपका डाटा संचरण की जो है ना रहेगा, यानी बैंड इसमें रहेगा, इसको बोला जाता है। चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? तो आयरन ऑक्साइड की जो है ना चुंबकीय डिस्क पर परत होती है, जो आपका सीडी डिवाइडर होता है दोस्तों, उसके अंदर आपने मैग्नेटिक टेप से रिलेटेड वो कई बार देखा होगा जो सीडी डीवीडी डलती है। प्रिंट करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? इस प्रकार के क्वेश्चन का अब करिए जो दोस्तों एग्जाम में बढ़ रहा है शॉर्टकट कीज से रिलेटेड, तो control plus P, control plus P जो है ना दोस्तों वो जो है ना प्रिंट करने की शॉर्टकट इकाई या शॉर्टकट की है। उसके बाद है दोस्तों आपका H T M L document बनाने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? तो टेक्स्ट एडिटर की ज़रूरत जो है ना H T M L document बनाने के लिए होती है। उसके बाद अगला है मैग्नेटिक टैप क्या होती है? ये इरेजेबल, रीयूजेबल एंड ड्यूरेबल। तो मैग्नेटिक टैप होती है दोस्तों इरेजेबल, उसको मिटाया जा सकता है, रीयूजेबल दोबारा यूज किया जा सकता है और ड्यूरेबल। उसके बाद आ गया सॉफ्टवेयर को और क्या कहते हैं? तो सॉफ्टवेयर को दोस्तों हम प्रोग्राम्स भी कहते हैं। सॉफ्टवेयर का दूसरा नाम क्या है? प्रोग्राम्स। अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर में किसी प्रोग्राम को हटाने के लिए किस ऑप्शन का उपयोग हम करते हैं? तो ऐड और रिमूव प्रोग्राम जो अपना ऑप्शन है एक तरीके से दोस्तों, इसको हम यूज करते हैं किसी प्रोग्राम को ऐड करने के लिए या फिर रिमूव करने के लिए, यानी कि हटाने के लिए। टी एफ टी का विस्तारित रूप क्या है? Thin film, thin film transistor. Thin film transistor आपका इसका जो है ना पूर्ण रूप, विस्तारित रूप, फुल फॉर्म आपकी रहेगी। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का दोस्तों, सेल किसकी विशेषता है? तो सेल है दोस्तों Linux operating system. Operating system यानी विंडोज दोस्तों, जो हमारे सिस्टम के अंदर होती है, हमारा सिस्टम को चलाती है, ये हमारा सिस्टम जिसके द्वारा स्टार्ट होता है, बूट होता है, तो ये होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ना, सेल जो है लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर आता है। तो दोस्तों ये कुछ कंप्यूटर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। वीडियो अच्छी लगी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।